अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. तो आज हम बनाएँगे आलू का बहुत ही चटपटा और लच्छेदार पराठा। तो इसे आप नाश्ते में बनाएँ या फिर लंच और डिनर में भी बना सकते हैं। और इसे हम गेहूँ के आटे से आज बनाएँगे, जो बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनके तैयार होगा। तो चलो देख लेंगे कैसे बनेगा। तो यहाँ पे हमने लिया है तीन कप गेहूँ का आटा। इसमें हम शामिल करेंगे एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, थोड़ा सा बारीक कटी हुई हरी धनिया और हरी मिर्च चॉप की हुई। तो आप हरी मिर्च अपने हिसाब से ले सकते हैं। और तीन टेबल स्पून हमने यहाँ पे तेल लिया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम डो तैयार कर लेंगे। जिस तरह नॉर्मल रोटी का डो होता है, उसी तरह सेम हमें इसे तैयार करना है। तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से मैंने आटे को गूँथ लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे और ढक के इसे हम रख देते हैं साइड में जब तक इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है 470 ग्राम उबले हुए आलू। इसे पहले हम अच्छे से मैश कर लेंगे। उसके बाद इसके अंदर हम शामिल कर देंगे बारीक चॉप की हुई हरी धनिया, हरी मिर्च मैंने चॉप करके रखा है चॉपर में, आप बारीक काट के भी डाल सकते हो। साथ ही टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। आपको कितना तीखा चाहिए उस हिसाब से आप मिर्ची डाल सकते हो। साथ ही मैंने डाल दिया थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून भुना ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई धनिया, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर और यहाँ पे मैंने लिया half teaspoon dry mango powder. इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा टेस्ट करके देख लें, अगर नमक मिर्च कम लगे तो आप इसके अंदर शामिल कर सकते हो। यहाँ पे स्टफिंग रेडी है, अब इसे हम साइड में करते हैं। आप पराठा बना लेंगे तो हाथों को पहले थोड़ा सा खुश्क आटा लगा लें, उसके बाद इसके हम पेड़े बना लेंगे। जितने बड़े पराठे बनाने हैं उसी हिसाब से। सारे पेड़े मैंने बना लिए हैं। अब थोड़ा सा खुश्क आटा लगाकर इसे हम पहले एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इतनी बड़ी रोटी बेल ली है। अब इसके ऊपर हम स्टफिंग को फैला देंगे। बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं लगाना है।
स्टफिंग लगाने के बाद इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे, नाइफ से या फिर पिज़्ज़ा कटर से। अब इसे हम इस तरह से फोल्ड करते हुए इसे रोल बनाएँगे और फिर इसे हम घुमाते हुए वापस पेड़े का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे एक पेड़ा बन के तैयार हो गया है। इसी तरह हम और पेड़े बना के तैयार कर लेते हैं। इसी तरह से जितने भी पराठे बनाने हैं एक साथ पेड़े बना लें तो आसानी रहेगी। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा खुश्क आटा लगाकर इसे हम बेल लेंगे हल्के हाथों से। मैं यहाँ पे अभी तीन पराठा बना रही हूँ, बाकी मैं बाद में बना लूँगी। तो ये देखिए एक पराठा यहाँ बन के तैयार हो गया है। अब इसे हम सेंक लेंगे। तो मैंने तवा को पहले से गर्म कर लिया था, तवा के ऊपर डाल देंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल, घी या बटर जो भी लगाना चाहें लगा सकते हैं। और जब एक तरफ से थोड़ा सा हो जाएगा उसके बाद इसे हम पलट देंगे और फिर इसी तरह हम दोनों तरफ से घी या तेल लगाकर अच्छे से सेंक लेंगे।